नमस्कार, Sahitya Sangeet Aur Cinema के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम पद्मश्री और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त शास्त्रीय गायिका सोमा घोष जी के स्टूडियो में हैं, निक स्टूडियो में। सोमा घोष जी संगीत की हर गायिका को, गायकी को गाती हैं और भारत रत्न शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान जी की मानस पुत्री हैं। तो नमस्कार जी सोमा जी, आज आपने समय दिया, इसके लिए धन्यवाद।
नमस्कार नमस्कार।
तो आज के दौर में बहुत ही मतलब ना के बराबर ऐसे गायक हैं जो संगीत की हर गायकी को गाते हैं, जैसे लोकगीत, शास्त्रीय गायन, फिल्म गायन और पश्चिमी भी। तो ये कैसे संभव होता है? रियाज के माध्यम से आपका, आप कैसे ये सब हो पाता है?
केशव जी, मुझे बहुत खुशी है कि आपका चैनल चल रहा है पूरा साहित्य संगीत को लेकर, क्योंकि इसकी बहुत ज़रूरत है और ख़ास करके इस कठिन समय में जब लोग कोरोना से जूझ रहे हैं, हताश हो रहे हैं, तो इस चैनल की मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरत है लोगों को मानसिक खुराक देने के लिए।
जी। धन्यवाद जी, धन्यवाद
और आपने जो प्रश्न मुझे किया कि संगीत की हर गायकी को मैं गाती हूँ, जिसमें ख्याल है, ठुमरी है, दादरा है, होरी, कजरी, सोहर और गज़ल, भजन, फिर फ्यूजन, जिसे लोग आजकल फ्यूजन कहते हैं, मैं उसको हारमोनी थ्रू म्यूज़िक कहती हूँ, क्योंकि संगीत में साथी स्वर है, एकमात्र संगीत ही है जिससे हम एक देश के साथ एक देश को जोड़ सकते हैं।
जी।
एक्चुअली इस समय आजकल लोग संगीत के साथ ब्रांड यूज़ करते हैं कि वो कलाकार सूफी कलाकार है, वो गज़ल सिंगर है, वो भजन सिंगर है। लेकिन पहले ज़माने में ऐसा नहीं होता था।
जी।
पहले ज़माने में एक ही कलाकार हर विधा को गाते थे और जब तक वो नहीं गा पाते थे तो उन्हें गायक गायिका नहीं माना जाता था, क्योंकि वो साधना करते थे। हर गायकी की चलन अलग है। जैसे आपको तो मालूम ही है कि जब संगीत की शुरुआत हुई थी, कहाँ से संगीत आई थी, गीत, पहला गीत सामवेद से आया था। फिर वेद का समय जब गया तो प्रबंध गायन हुआ, फिर ध्रुपद धमार हुआ, फिर ध्रुपद धमार अकबर के समय तक चला, उसके बाद मोहम्मद शाह रंगीले के समय सत्रहवीं शताब्दी में ख्याल गायन का प्रचलन हुआ, फिर वाजिद अली शाह के समय ठुमरी, सब गायकी तोड़ तोड़ कर एक गायकी बनी।
वाह, बहुत
और हर गायकी की सोल अलग है, गायन विधि अलग है, ख्याल किसी चलता है, जैसे कजरी तो आपको सुनने से लगेगा ठुमरी के, ठुमरी विधा में ही आती है।
जी।
लोक संगीत को हम लोग उपशास्त्रीय रूप में गाते हैं। गज़ल, गज़ल तो उसमें एक पुकार है, जैसे मैं फॉर एग्जांपल सुना के बताती हूँ।
थोड़ा हाँ, दो चार अलग अलग आप
देखिए अब गज़ल की जो पुकार है, हाँ,
जी, स्वागत।
क्या?
ए मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया मोहब्बत। ये गजाला गजाला हिरनी को कहते हैं कि हिरनी को जब चीख लगती है, जब चीखती है तो गज़ल में वो रूप है, इसको लाना पड़ेगा।
जी वाह क्या जी।
अभी देखिए वो कजरी गाते हैं, बारिश हो रही है, भाई बहन के पास आई है लेने के लिए, लेकिन वो मैका भी नहीं जाना चाहती है।
जी।
वो अपनी ननद से कह रही है कि मेरे भाई को अच्छी तरह से सोने की थाली में खिला पिला दो, मैं तुम्हारे भाई को छोड़कर मैके नहीं जाऊंगी। बिरन भैया ले ना भैया सवनवा में ना जइबो ननदे। अब देखिए इसमें कैसी पूर्वी हवा जो बयार है यूपी में, गंगा की रवानगी है इस गाय में, गायकी में।
जी। जी जी।
बिरन भैया ले ना भैया सवनवा में ना जइबो ननदी, ना जइबो ना जइबो।
क्या बात क्या बात क्या बात।
नखड़ा देखिए इसकी, ना जइबो ना जइबो ना जइबो ननदी। अगर ठुमरी आप लेते हैं तो उसमें कहते हैं कि बनारस की जो पुरानी गायिकाएं होती थी उस समय माइक तो नहीं होता था, घाट के इस तरफ बैठ के टिप लगाती थी भैरवी की और उस पार तक आवाज़ जाती थी, तो वो मेड़ एकदम सीधी गायकी अटक से जो आत्मा से आती थी।
जी। जी जी। जी। जी।
आ जाए सवरिया हाँ, तो है गरबा गरबा लगा लूंगी रस के भरे तोरे नैन।
क्या बात वाह। क्या बात वाह वाह।
तो ये अलग अलग गायकी है, जीना पड़ता है, इसके लिए साधना ज़रूरत है, क्योंकि कला बिन साधना नहीं होती।
क्या बात।
केशव जी आप तो जानते हैं, शॉर्टकट नहीं यहाँ पर, ये इश्क नहीं आसा, बस इतना समझ लीजिए कि आग का दरिया है और डूब के जाना है।
जी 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 जी। क्या बात है क्या बात है। सोमा जी घरानों को लेकर जो बातचीत है घरानों में जो गुरु भाई होता है अगर एक ही घराने के दो गायक हैं तो उनमें प्रतिस्पर्धाएं नहीं होती हैं।
हम्म।
कई बार ऐसा होता है कि घराना में गुरु भाई को एक काम मिल रहा है अगर वो दूसरे को ऑफ़र किया जाता है तो वो नहीं लेता है कि ये मेरे घराने में मेरे गुरु भाई हैं। इस तरह की जो शब्द शक्ति या शपथ कहते हैं ये घरानों में है फ़िल्मों में तो नहीं है ये।
मैं समझ नहीं पाई।
घराना, जो घराने संगीत के घराने होते हैं, आप भी एक घराने से उस दूसरा, जी तो उसी घराने के दूसरे भी कलाकार होते हैं तो कलाकारों में ये इतनी प्रतिस्पर्धाएँ नहीं होती जब एक ही घराने के होते हैं।
हम्म हम्म। मैं बनारस घराना, सेनिया घराना से बिलोंग करती हूँ। हम्म हम्म। हम्म।
ऐसा हमने पढ़ने में भी आया, सुनने में भी आया कि जब उसी घराने के वो गुरु भाई कहते हैं मतलब एक गुरु की शिष्या आप हैं, दूसरा भी कलाकार है तो कोई उनमें प्रतिस्पर्धाएँ नहीं होती पा, काम पाने की कि एक काम एक अगर आपको ऑफ़र हुआ है तो वो दूसरे को ऑफ़र होता है तो वो पहले बोलता है कि नहीं ये सोमा जी को अगर वो काम कर रही थी तो मैं नहीं कर सकता ये काम।
हम्म हम्म। हम्म।
इस तरह की ईमानदारी।
हाँ शास देखिए, कलाकार को स्वच्छ दिल का होना चाहिए, ये मैं हृदय से मानती हूँ।
जी।
सहज सरल नहीं होने से ईश्वर की कृपा नहीं होती है। और ये फैक्ट है, ये खाली मैं नहीं बोल रही हूँ, ये भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब बाबा भी कह के गए हैं कि जब तक हम रियाज बोल के रियाज करते हैं तब तक उनकी कृपा नहीं आती है। जब हम समर्पण करते हैं उनके चरण में तब उनकी नूर आती है, और जब तक उनकी नूर नहीं आती है तो कोई भी कलाकार कलाकार बन ही नहीं पाता है, बन ही नहीं पाता है, उसका नाम नहीं हो पाता है, उसको वो नाम की भी सवाल नहीं, उस उसके पास वो संगीत नहीं मिल पाता है।
जी।
तो इसमें एक क्रिस्टल क्लीन हृदय होना चाहिए। हम कभी भी किसी को गद्दारी करके आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
जी।
अगर कोई काम मुझे मिला है और वो अगर मेरे गुरु भाई को दिया जा रहा है तो उनको पूछना पड़ेगा, अगर उसको, क्योंकि वो मेरे गुरु भाई है, उसको अगर पता लगा कि वो मुझे मेरे पास आए हैं तो ये नहीं कर सकता, मेरा काम बेईमानी करके नहीं ले सकता। ये ईमानदारी हम लोग रखते हैं और रखना भी चाहिए कि जितना। हाँ बताइए।
घरानों जी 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 बस बस जी।
नहीं नहीं बताइए बताइए।
घरानों में जैसे अगर हम फ़िल्म कलाकारों में देखें तो N S D A F T I A यहाँ के कलाकारों को माना जाता है कि जब वो वहाँ से निकलता है तो निश्चित रूप से वो परिपक्व होता होकर निकलता है, कलाकार होकर निकलता है।
हम्म हम्म हम्म।
इसी तरह घरानों में भी ऐसे कौन से घराने की पहचान है कि उस घराने का है तो निश्चित रूप से बहुत ही अच्छा कलाकार है।
देखिए, बाबा भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान साहब हमेशा करते हैं कि सुर किसी की बपौती नहीं है, जो करता है वो पाता है।
क्या बात, बहुत अच्छी।
मैंने बहुत सही जवाब मैं आपको दे रही हूँ। बहुत बड़े बाप के बच्चे नहीं कर पाते और एक साधारण से परिवार में, जिसके परिवार में शायद संगीत था भी नहीं, ऐसे भी बच्चे होते हैं, वो प्रारब्ध लेके आते हैं और वो लगे रहते हैं, क्योंकि उसके ऊपर तो कोई गॉडफादर नहीं है, उसके ऊपर तो उसका पिता माता नहीं है, तो उसको साधना से आगे बढ़ना पड़ता है, वो निकल जाता है।
जी। जी। जी।
तो जब उन्होंने मुझे कहा था कि तुम्हारे साथ जुगलबंदी करूँगी, करूँगा, सॉरी, तो मैंने रिफ्यूज़ किया था कि बाबा आप भारत रत्न हैं, मैं उस समय पद्मश्री भी नहीं थी, कि आपके साथ कैसे ये जुगलबंदी होगी।
जी।
तब उन्होंने कहा कि तुम्हारे ये अल्लाह का करम है, तुमने किया है और सुर किसी की बपौती नहीं है और ये मेरा ज़िम्मेदारी है, ये अल्लाह का करम है कि तुम्हें आगे बढ़ा देना है और मुझे ये करना ही है।
क्या बात।
और देखिए, गुरु का धर्म होता है कि जो अच्छा गा बजा रहा है, कितनी ईमानदारी इसमें भी देखी है कि वो वो ईमानदारी निभा के गए हैं कि ये लड़की अच्छा गाती है, इसको अगर उनका साथ मिल जाएगा, उनका आशीर्वाद मिल जाएगा तो ये आगे बढ़ जाएगी।
जी। जी।
ये ईमानदारी होनी चाहिए। आपने जो कहा ना, ये ईमानदारी बहुत ज़रूरत है। बहुत लोग होते हैं ना कि अपने बच्चे अच्छा गाते बजाते नहीं है, लेकिन बड़े बाप हैं, बच्चों को आगे ही बढ़ाना है, ऐसा क्यों? उन्होंने तो ऐसा नहीं किया, उन्होंने तो अपने बच्चों को आगे नहीं, कोई भी सपोर्ट नहीं दिया, हमें अनजान लड़की को देके चले गए। ये ईमानदारी बहुत ज़रूरी है, जो मैंने उनमें ही देखा है और शायद ही किसी में मैंने देखा है।
ऐसी ईमानदारी शास्त्रीय संगीतों को में, गायकों में भी होती है कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब को अमेरिका से बहुत बड़ा ऑफ़र मिला था और ये कहा गया था कि उनके परिसर में ही बच्चों को शहनाई वादन सिखाएँ, लेकिन और बड़ी सुविधाएँ, बहुत पैसा, सब कुछ दिया आ, देने की बात कही थी, लेकिन खान साहब खान साहब वहाँ पर नहीं गए, उन्होंने वो प्रस्ताव ठुकरा दिया।
हाँ बिल्कुल।
क्या था वो किस?
बाबा को वो बहुत बड़े देश प्रेमी थे और वो अपने मिट्टी के प्रेमी थे।
जी।
वो दिल से बनारस को प्यार करते थे।
क्या बात
वो किसी भी ऐशो आराम पे नहीं जाते थे। मैंने कई प्रश्न उनको किया था। जब 18-18 घंटा, आज से 10 साल पहले की बात कर रही हूँ, दस दस पंद्रह साल की बात, बनारस में लाइट नहीं रहता था, जनरेटर चलता था रास्ते में भी, और इतनी गर्मी में जब उनके पास जाती थी तो वो बिना पंखे के बैठे रहते थे, बिना एसी के। तो मैंने उनसे पूछा कि बाबा आप एक एसी क्यों नहीं लगा लेते हैं, कुछ तो कर सकते हैं। बोले कि नहीं, अल्लाह के दरबार में पता नहीं कब क्या हो जाए, तो मैंने जहाँ से शुरुआत किया था वहीं पे हूँ। हमारा गंगा जी, और उन्होंने अपनी साधना गंगा किनारे ही किया था। गंगा से उनको बहुत प्यार था, बनारस से उनको इतना लगाव था कि वो उस तकलीफ से उसी गली में रह के गए, कोई ऐशो आराम को स्वीकार नहीं किया। जब अमेरिका के प्रेसिडेंट ने उनको कहा कि आप यहाँ बस जाइए उनके शहनाई सुनकर, तब उन्होंने कहा कि मेरे घर पे 200 लोग हैं, आप क्या उनको आ, कुछ बंदोबस्त कर सकते हैं, उनके नौकरी वगैरह बस सब कर देंगे।
क्या बात
बोले ठीक है, आप क्या गंगा जी को ला सकते हैं अमेरिका?
क्या बात क्या बात
तो प्रेसिडेंट ने कहा कि नहीं, गंगा जी को तो हम नहीं ला सकते। बोले तब मैं गंगा माई को छोड़ के कहीं भी नहीं जा सकता हूँ।
क्या बात क्या बात।
तब वो हाथ जोड़ लिए वो अमेरिका के प्रेसिडेंट। ये थे बाबा कि बनारस छोड़ के, देखिए लोग सोचते हैं कि नहीं कि वो रियलिटी शोज़ में नहीं जाए बिना हमें कुछ नहीं मिल सकता। अरे देने वाला तो ऊपर वाला होता है, देने। और देखिए बचपन जो होता है ना, एक कच्चे जड़ की तरह होती है, वो जड़ पक्का नहीं होता है। जैसे एक पेड़, छोटा सा पेड़ होता है ना, उसको फेंसिंग दिया जाता है बड़े होने के लिए। वो बचपन में चाहे कितनी भी टैलेंटेड कलाकार हो वो वो समय उसको साधना का समय होता है। अगर वो उस समय उस समय तप नहीं किया तो आगे जाके पनप नहीं पाएगा।
जी जी जी।
उसी समय उसके पास फल आ गया, अगर इतनी सी पेड़ में अगर फल आ गया तो क्या वो पेड़ टिकेगा?
जी जी जी।
ये बात हम आज के जनरेशन को बताना चाहते हैं कि वो चाहे आप लोग सोचते हैं कि अरे बाप रे बाप, ये बच्चा क्या डांस करता है और ये बच्चा क्या गाता है।
जी जी।
हर ज़माने में ऐसे टैलेंट निकले हैं, लेकिन उस समय उनको साधना के लिए वक्त गुरु लोग देते थे।
जी जी।
अगर क्योंकि उसका एक टाइम पीरियड होता है कितना दिन ही उनका है, अगर वो साधना कर ले, वो पक जाता है तो बहुत दिन तक टिक सकता है।
जी जी जी।
ये भी उन्होंने ही मुझे कहा, मैं उन्हीं की बात कह रही हूँ आप लोगों से।
जी एक और बहुत ही महत्वपूर्ण और बड़ी जवाबदारी और ज़िम्मेदारी वाला आप काम कर रही हैं कि जो हमारे भारतीय वाद्य यंत्र हैं वो लुप्त होते जा रहे हैं, लेकिन आप उनके लिए संघर्ष कर रही हैं, उनको बचा रही हैं। वो एक अभियान के बारे में कुछ बताइए।
हाँ देखिए, हमारे देश में कोई भी खंडहर, पुराना इमारत हो, कोई भी मोनूमेंट हो, पत्थरों को भी बचा के रखा जाता है।
क्या बहुत
कोई पक्षी भी एंडेंजर्ड होता है, लुप्त प्राय होती है तो उसको भी बचा के रखा जाता है, कोई भी जानवर हो, कुछ भी हो। लेकिन हमारे संगीत के जो वाद्य, जो माँ सरस्वती के एक एक अंग है, कितनी वीणा, एक सौ कुछ चौरासी वीणा होती माँ माँ की हाथ की, आजकल दो तीन ही देखने को मिलती है, जिसमें रुद्र वीणा, सरस्वती वीणा, फिर विचित्र वीणा, ये देखने को मिलते हैं, लेकिन वो भी बहुत कम लोग बजा रहे हैं। तो इन वाद्यों को बचाने का पहल मैंने 2005 में किया था, जिसमें हमारे उस समय के जो राष्ट्रपति थे डॉक्टर कलाम, हमें पूरा सपोर्ट दिए थे।
जी।
आपको तो मालूम है केशव जी उस समय आप थे, वो हमारे चीफ गेस्ट बन के आए थे।
जी जी जी।
और उसके बाद भी मैं निरंतर इस पर काम कर रही हूँ। और हमारे जो लोक संगीत, लोक संगीत से ही सारे संगीत आए हुए हैं, वो हमारे जीवन की गाथा बताते हैं, जीवन के साथ रिलेटेड।
जी। जी।
जिस समय वो जंगलों में इंसान रहते थे तो उनको महसूस हुआ कि हम खा रहे हैं, शिकार कर रहे हैं, सो जा रहे हैं, ये ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी में संगीत की ज़रूरत है। तब उन लोगों ने जीवन के हर पहलू में गाना बनाना शुरू किया, चित्र बनाना शुरू किया।
जी। जी जी।
आपका तो साहित्य कला है तो उसमें तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ से कला आया।
जी
वो शिकार करते तो उस खून से पक्षियों के उससे पेंटिंग बनाना शुरू किया। इस तरह से ज़िंदगी में साहित्य, कला, संगीत की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि इसके बिना इंसान पशु जैसे है।
जी।
तो वहीं से उस संगीत को हमने बचाने का भी पहल किया लुप्त वाद्यों के साथ, और निरंतर ये प्रयास जारी है कि कलाकार तो बहुत है, लेकिन सुनने वाला, समझने वाला बहुत कम होते जा रहे हैं।
जी जी जी।
तो वो होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम हमारे जो भविष्य के जो बच्चे हैं उनके साथ मैं इंटरेक्शन करती हूँ, इन सब वाद्यों की बातें, ये जो संगीत की बातें, कि वो तानसेन नहीं कानसेन ज़रूर बने।
जी जी जी।
तो जो श्रोता या पारखी होंगे तभी तो कला बचेगी ना।
फ़िल्मों में लोक संगीत और शास्त्रीय संगीत का उपयोग किया जाता है। इसमें नौशाद साहब, शंकर जयकिशन, मतलब नौ नौशाद साहब तो बहुत ही ज़्यादा प्रेरित थे और उपयोग करते थे।
बिल्कुल। कल्याण जी, आनंद जी, एस डी बर्मन, मदन मोहन।
इस दौर हाँ हाँ इस दौर में संजय लीला भंसाली शायद तो उसके बारे में थोड़ा बताइए आप।
हाँ,
फ़िल्मों में शास्त्रीय और लोक संगीत की धुनों का उसका
फिल्मों में जो एक गोल्डन एरा था उस समय शास्त्रीय संगीत और साहित्य का मेल था गानों में।
जी। क्या बात, बहुत
क्या गाने देखिए, जो जीवन के हर पहलू की बात करती थी वो गाने।
वाह,
उत्सव, क्या होली, क्या रोली, लोरी, क्या वो जो गाना है, जो सुला, बहुत सुंदर गाना है। राम करे ऐसा हो जाए, मेरी निदिया तो है मिल जाए, मैं जागूं तू सो जा रे मैं जागूं तू सो जा। ये लोरी कहाँ सुनने को मिलती है आजकल? शब्द देखिए और जीवन संबंधी गीत। ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप, एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएँगे प्यारे तेरी बोल।
क्या बात,
सब राग प्रधान है, शब्दों के साथ सुर का समन्वय है। और नौशाद जी ने तो पूरा ठुमरी उठा के ला दिए। मोहे पन घट पे नंद लाल छेड़ गयो रे, मोहे पन घट पे।
क्या
और उन्होंने तो क्या मना तरपत हरि दर्शन को आज पूरा मालकौंस। अगर आप ख्याल सुनाने जाएँगे तो लोग नहीं सुनेंगे, लेकिन फिल्मों के जरिए जब वो आ गया, अमर हो गया वो गीत।
वाह,
जनक जनक तुरी बाजे पाए लिया, क्या क्या दरबारी में। हम्म क्या क्या गाने बने और वो आजकल कमी दिख रही है। हम्म, एक कविता की बहुत कमी दिख रही है, क्योंकि पहले ज़माने में लोग स्कूल में नहीं जाते थे, जो रिक्शा चलाते थे गरीब लोग, उनको सारा संस्कार मिलता था इन गानों में। किसी के मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द हो सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है।
क्या बात, वाह, क्या बात।
ये चार लाइन आपको जीना सिखा देगा। मैंने ये मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ, मैं बनारस पे एक लैंड के लिए गई थी संगीत ग्राम के लिए, तो वहाँ एक रिक्शा वाला मेरे पास आया कि उन्होंने हमें स्कूल नहीं गए, हम लोग एक एक ऐसा सिनेमा को दस दस बार देखते थे और उसी में हम लोग सब सीखते थे कि कैसे चलना है, कैसे बात करना है। आजकल नहीं हो पा रहा है वो, क्योंकि आजकल गानों में इतनी गालियाँ दी जा रही है।
जी जी।
ऐसा क्यों हो रहा है केशव जी, आप ही बताइए।
आज के दौर में क्या है कि ये जो संगीत कंपनियां हैं ना, इनके पास जो बैंक है, गीतों का बैंक है, उसी आधार पर वो संगीतकार को बोलते हैं कि यही संगीत देना है आपको इसे।
हम्म हम्म
ये बदलाव हुआ है।
लेकिन हम अपने व्यक्तित्व को नहीं क्या रख सकते हैं?
जी
हम क्या पैसे के लिए अपने आप को बिका देंगे?
जी
ऊपर वाले को क्या जवाब देंगे बताइए? वहां तो किसी का नहीं टिकेगा ये सब, तब क्या जवाब देंगे कि हमने इंसान को क्या मैसेज देके गए?
जी।
हमें ईश्वर ने संगीत दिया था, हमें ईश्वर ने लिखने का ताकत दिया था, क्या यह ये करने के लिए तो नहीं दिया था? आप
नहीं तो आज का संगीत म्यूजिक कंपनी ही तय कर रही है ना।
तो आप बताइए ना, इस पर आप क्या उठा रहे बात कि हम आपको बता रही हूँ, डॉक्टर कलाम जब हमारा संसद में प्रोग्राम होता दूसरे दिन हमें नाश्ते पे बुलाए थे। वो बच्चों की तरह इंतज़ार कर रहे थे मेरी जब मैं पहुंची वहाँ पर। तो उन्होंने कहा कि तुम्हें सुनने के बाद मुझे दो सपना है। उन्होंने बताइए, बोले एक मुगल गार्डन में आप लोग की जुगलबंदी, आप और भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान साहब की, और एक मेरी प्रिय कविता, मुझे हाथ पकड़ के लेके चले गए मुगल गार्डन।
ओह, क्या?
वो कविता क्या था? उस कविता में था कि एक दिन राष्ट्रपति जी मुगल गार्डन में चल रहे थे और जूही का फूल बिखरा हुआ था। उनको लगा कि वो फूल रो रो के माँ से कह रही है कि माँ मेरा जन्म इसीलिए हुआ था कि वह राष्ट्रपति कुचल के चले जाएंगे। तो माँ हंसी, माँ हंस हंस के बोली कि तुम्हारी खूबसूरती से प्रेरित होकर मोर नाचते हैं, हंस कुलांचे मारते हैं, कोयल गाती है और उससे इंस्पायर होकर कवि का मन जागता है, कवि कविता लिखते हैं और उस कविता से प्रेरित होकर संगीतकार का मन जागता है, वो उसको सुरों से पिरोता है और वो गीत सुन के इंसान इंसान बनता है, नहीं तो वो राक्षस बन जाता है।
ओहो हो हो हो,
इसलिए तुम्हारी ज़िंदगी डेढ़ ही दिन के लिए क्यों ना हो, तुम्हें जीना ही पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए तुम्हा, तुम लोगों को खुशी देते हो, तुम लोगों को जीना सिखाते हो।
क्या
इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी बात अगर हम इंसान ही नहीं बना सके अपने संगीत के ज़रिए लोगों को।
क्या
हम जो फनकार होते हैं ना केशव जी, ये ईश्वर के प्रतिनिधि होते हैं।
जी।
हमारा ज़िम्मेदारी है उनकी बातों को लोगों तक पहुंचाना अपने कला के ज़रिए। और अगर वो हम ज़िम्मेदारी नहीं निभा रहे हैं, क्या ईश्वर हमें माफ़ करेंगे?
जी जी।
नहीं माफ़ करेंगे।
जी।
हम आपके इस साहित्य कला के चैनल के ज़रिए यही कहना चाह रहे हैं कि हम सब कलाकार अपनी ज़िम्मेदारी को निभाएँ। हमें साधारण इंसान जो कि संगीत कला से दूर है, जो कि इस, इसके महत्व को नहीं समझ समझते हैं, ज़िंदगी के मायने को नहीं समझते हैं, जीवन क्या है नहीं समझते हैं, संस्कार क्या है नहीं समझते हैं, हम लोग की ज़िम्मेदारी होती है जो ईश्वर ने दिया है वहाँ तक पहुँचाना हमारे कला के माध्यम से।
जैसे कि फ़िल्म संगीत है तो वहाँ पर गीत और संगीत समय के साथ बदलता रहता है। शास्त्रीय संगीत में ये सब नहीं होता है ना?
शास्त्रीय संगीत भी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बदलाव होता है तो कैसे होता है, क्यों होता है? जी।
देखिए, शास्त्रीय संगीत जैसे समय बदलता है, आत्मा कभी नहीं बदलती है बदलती है, शरीर बदल जाता है।
क्या बात क्या बात। बहुत अच्छी बात है।
उसी तरह से हम आजकल लोग कर ही रहे हैं, सोल को इंटैक्ट रखते हुए शरीर को बदल रहे हैं। उसमें गिटार का इस्तेमाल हो रहा है, उसमें सितार बजा, सितार बज रहा है, गिटार जिटार बजा के हम सोल को इंटैक्ट रखते हुए गा रहे हैं। इससे समय की जो आजकल के बच्चों को अच्छा लग रहा है वो गाना, जिया नहीं माने ना माने, ये कलावती की बंदिश है। कोयलिया कूक हूक उठे मनवा मोरा तड़पे दिन रैन जिया नहीं। इस पे हम मॉडर्न अरेंजमेंट देंगे, जिया नहीं माने जिया नहीं माने, हल्का करके गाए जैसे मदन मोहन जी ने किया है, पूरा निचोड़ को ले लिया है।
जी।
बोझ होता जो गमों को तो उठा भी लेते,
क्या वाह वाह वाह।
जिंदगी बोझ बनी हो तो उठाए कैसे, रस्म उल्फत। ये राग मधुबंती है, प्योर राग है। कहीं से लग रहा है आपको? इसमें उन्होंने मॉडर्न अरेंजमेंट दे के लोग, ये इमोर्टल सॉन्ग है, हर ज़माने के लोगों को अच्छा लगेगा।
नहीं
किसको नहीं अच्छा लगेगा आप बताओ?
बिल्कुल
तो ऐसे पेश करें हमारा जो शास्त्रीय फनकार, तो बच जाएगा, सब कुछ बचेगा।
जी।
ज़माने के मतलब शरीर को बदल डालो, आत्मा कभी नहीं बदलता है, वो अविनश्वर है।
अभी यही हो रहा है कि जो फ़िल्मों में जो डिजिटल रिकॉर्डिंग हो रही है तो यहाँ जो वाद्य यंत्रों को उनको जो नहीं बुलाया जाता है और इससे मशीन से निकला म्यूज़िक निकलता है।
हम्म। इसी इसीलिए तो लुप्त हो रहा है वाद्य।
जी जी।
या आपसे मेरा गुजारिश है, नहीं, आपसे मेरी गुजारिश है, कीबोर्ड जो है ना, ये प्रोग्रामिंग के लिए है, म्यूज़िक का प्रोग्रामिंग।
तो वो फीलिंग्स आती है क्या वो? जी जी।
उसी प्रोग्रामिंग को असली वाद्य से आप सजाएँगे। जब सितार को आप कीबोर्ड से बजा देंगे, लेकिन वो अगर उसी में गाना बन जाएगा तो उसका क्या, कंप्यूटर तो कंप्यूटर ही है ना, उसमें आप रूह कैसे फूक सकेंगे?
तो ये संगीतकारों को समझ में क्यों नहीं आ रहा है?
सब शॉर्टकट। इससे हमारे सारे वाद्य लुप्त हो जा रहे हैं। आपको मालूम है, एक एक ठो जो संग, जो वादक है, कोई कपड़ा बेच रहा है, मेरे जो साइड रिदम बजा रहे हैं, अभी कोई बुलाता ही नहीं है, सब कीबोर्ड में हो रहा है। वो कपड़े का दुकान खुला है, और वो जो अच्छा अच्छा से बजाने वाले जो तार शना, इन लोग सब तरबूज खरबूज बेच रहे हैं, कोई सब्जी बेच रहा है। इस पर अगर अभी भी नहीं सोचेंगे तो कब सोचेंगे बताइए? केशव जी, हम आपसे गुजारिश कर रहे हैं कि आपका ये चैनल ये बात लोगों तक पहुंचाए कि ये बात तो फिर बाद में नहीं मिलेगा आप लोगों को, किसी को भी नहीं मिलेगा, क्योंकि बजाने वाले बचेंगे तभी तो वो बचेगा ना, वही तो अब साथ छोड़ दे रहे हैं।
जी जी जी। आप आपने संगीतकार के रूप में कोई फ़िल्म का सोचा कभी?
मुझे नौशाद जी वचन लेके गए थे कि हमें फिल्मों में गाना है और मैं गाऊंगी, हम, लेकिन वो गाने में शब्द बहुत अच्छा होना चाहिए और वो शब्द के अनुरूप अगर सुर हो तो मैं दौड़ दौड़ के जाके गाऊंगी और उम्मीद करती हूँ कि अगले साल ही गाऊंगी, अगले साल ही गाऊंगी ये।
जी। क्या बात है, क्या बात है।
अगले साल तो कल ही आ रही है, सबको <laughs> न्यू ईयर की शुभकामनाएं।
शुरुआत है शुरुआत है। विदेशों में भी आपने जो प्रोग्राम दिए हैं क्लासिकल, कुछ वहाँ की कुछ श्रोताओं के बारे में, उनके बारे में।
बिल्कुल, ये बहुत अच्छी प्रश्न किया आपने। मैं अतुल्य भारत, इनक्रेडिबल इंडिया की तरफ से जाती हूँ विदेशों में और भारत की प्रतिनिधित्व करती हूँ संगीत के जरिए।
जी। जी।
जब मैं जाती हूँ तो लोग कहते हैं कि हमें फिल्मों के गीत सुना, क्योंकि उनको उधर ही वही मिलता है।
जी। जी।
जब हम हमारे देश की एक एक कजरी, होरी, हर चीज़ गज़ल को समझा के, उनको समझा के बताते, उनको ट्रांसलेट करके, आप यकीन मानिए मैं हम यूरोप पे वहाँ पर मैंने सात देश में गई थी और हर जगह सात शहर में हर जगह मुझे स्टैंडिंग ओवेशन मिला। वहाँ की जो एम्बेसडर थी स्वीडन की बनश्री जी, उन्होंने कहा कि 20 साल बाद इंडिया गवर्नमेंट पंडित रविशंकर जी के बाद सोमा घोष को भेजी है।
क्या
इतना बड़ा ऑनर मुझे मिला। नहीं तो लोग खाली फिल्मों में गाने वाले कोई भेजते हैं। अरे हमें भारत की एक एक विधा को, फिल्मों का गीत तो हम लोग हर समय सुनते हैं, लेकिन हमें हमें कैसे मालूम चलेगा कि ध्रुपद क्या है, धमार क्या है, ख्याल क्या है, किसी ने इस तरह से नहीं समझाते, क्योंकि हमें उनके तरह बन के सुनाना पड़ेगा। अगर हम और ग्रामर दिखा के गाएंगे तो उनको कैसे समझ में आएगा? हमें उनके तरह बन के पेश करना पड़ेगा। मैं वहाँ मस्कट में, ओमान में गई थी, वहाँ भी जहाँ जहाँ मेरा प्रोग्राम हुआ हर जगह स्टैंडिंग ओवेशन मिला। ये प्रभु कृपा है, हर जगह मैं भारत को प्रतिनिधित्व सफल करके आ, आ सकी थी। लास्ट ईयर अमेरिका गई थी, वहाँ भी माई इंडिया था, वहाँ भी एक एक फिल्मों के गीत, एक ही गीत को सात सात बार लोग गा रहे थे, नाच रहे थे, लेकिन मैं अपने आप को हिलाया नहीं। मैं शिव तांडव हमारे देश की चीज़ गाई, स्टैंडिंग ओवेशन वहाँ भी मिला। ये प्रभु कृपा है और उनकी कृपा से मैं चाहती हूँ कि इस तरह से मैं संगीत की सेवा कर पाऊँ।
इस समय संजय लीला भंसाली प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं और संगीतकार भी हैं।
बहुत अच्छा म्यूज़िक डायरेक्टर,
उनकी अपनी फिल्मों में शास्त्रीय या लोक संगीत नज़र आता है।
वो बहुत ही टैलेंटेड डायरेक्टर है और संगीत को समझते हैं, संगीत में जीते हैं। क्योंकि मैंने देखा है उनका जो म्यूज़िक है वो इतनी बारीकी से वो शब्दों को साथ, रागों को, इंस्ट्रूमेंट को छान छान के करना जिसे कहते हैं ना।
अभी बैजू बावरा आ रही है उनकी, उसकी तैयारी चल रही है उनकी।
हाँ, अच्छा, क्या बात है,
जी हाँ जी, वो लिख भी रहे हैं और उसके साथ धुनों का भी कुछ चल रहा है, साथ में दोनों एक साथ हो रहे हैं।
वाह, बहुत खुशी हुई।
जी
और हमें बहुत पूरी उम्मीद है कि वो चार चाँद लगाएंगे इस फिल्म में, हमेशा लगाते हैं।
जी जी जी। आप ब्रांड एम्बेसडर भी हैं बेटी बचाओ, उसके बारे में कुछ।
हम्म। हाँ, मोदी जी हमें ये सम्मान दिए हैं। हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को दिल से समझती हूँ कि बेटी बचेगी, बेटी पढ़ेगी तो हमारा समाज जिएगा, नहीं तो सृष्टि रुक जाएगी।
जी।
और इस पर हम बहुत काम कर रहे हैं। बस्तियों में जाते हैं, स्कूलों में जाती हूँ कि वो माँ दुर्गा की प्रतिनिधि हैं, खाली उन्हें समझना है अपनी शक्ति को, और अपनी शक्ति को समझते हुए किसी भी बात पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। हमारी जो भ्रूण होती है कन्या कभी कभी घर के दबाव में उसे मारना पड़ता है, लेकिन हम इसको मानते हैं कि अगर हम सशक्त है, किसी की ताकत नहीं है कि हमारे कन्या को हमारे पेट में कोई मारे।
क्या
एक माँ ही बचा सकती है और कोई नहीं।
जी।
तो अपनी शक्ति को समझे, जितनी भी बेटियाँ हैं, हमारे बहनें हैं, हमारी बच्चियाँ हैं, उनसे मैं यही कहूँगी, कभी भी किसी भी बात पे आपके पेट की कन्या को न मारे।
जी जी जी।
उसे बचाए और उसे वो उचित शिक्षा दे, क्योंकि वो बेटे की माँ भी बनती है वो।
क्या बात क्या बात।
जब उसके पेट से बेटा और बेटी जन्मे, बेटा को जन्म जब वो सांस संभाले, होश संभाले, तभी से कहे, उसके अंदर ये दिमाग में घुसाना चाहिए उस बेटे को कि हर औरत माँ दुर्गा की प्रतिनिधि है तो हमारे देश में बलात्कार नहीं होगी।
धन्यवाद सोमा जी। तो आप सुन रहे थे बहुमुखी प्रतिभा की धनी, जैसा कि आपने कहा, और सभी जानते हैं कि संगीत की हर विधा में आप गाती हैं, जो इस समय शायद कोई गायक दूसरा कर भी नहीं रहा है, और जो वाद्य यंत्र जो लुप्त हो रहे हैं उनको भी बचाने का अभियान चला रही हैं। इस प्रकार से अलग अलग मोर्चे पर सोमा जी लगी हुई हैं और निश्चित रूप से हमारी भी शुभकामनाएँ कि उनको सफलता मिले। और जो 10 जनवरी को विश्व हिंदी अकादमी का जो कार्यक्रम हो रहा है, विश्व हिंदी दिवस, और आप भी हिंदी की सेवा कर रही हैं, तो आपको भी आमंत्रण है, अगर समय मिले तो आप ज़रूर पधारें।
ज़रूर केशव जी, आपके लिए हमेशा हाजिर है।
तो हम विश्व हिंदी सेवा सम्मान से सोमा जी को आमंत्रित करने आए हैं कि उस दिन सम्मानित किए करेंगे। धन्यवाद।